असलाव अलेकुम फ्रेंज वेलकम टू माई चैनल सन्राइज मैं हूँ शनाज और आज हम बनाएंगे इस तरह की कैप जो गर्स के लिए है 15 से 16 साल के गर्स इसको पहन सकती है बहुत ही इजी है फ्रेंज इसको बनाना आप चाहें तो इसको पंपं के साथ पहने या फिर करके आप पोनी भी इसके अंदर से निकाल सकते हैं यह मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी किस तरह से तो फ्रेंज चलिए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बैल वाले बटन को भी दबा दीजिए ताके आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिछ सके चलिए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं बहुत ही एजी है वूलन जो है वो आप किसी भी ब्रैंड की ले सकते हो मैंने वरतमान यान का इस्तेमाल किया है चाहे तो आप वरतमान यान भी इस्तेम कि ले सकते हो जिसकी मुटाई कुछ इस तरह की होनी चाहिए इसको हमें डबल करके इस तरह जलाना है कि आई ये अब हमें इसको बना लेते हैं ये देखे मैंने डबल बुलन ली है और इस तरह से एक लूप बना लेंगे ये वाले सिरे को हमें टाइट किसी चीज में लेपेट लेना है और ऐसे हम फंदे डालते हुए 36 फंदे डाल लेते हैं 36 लूप मैंने डाल लिये हैं आईए अब हम इसको बुन लेते हैं फर्स्ट फंदे को हमें सीधा बुनना है सेकेंड को उल्टा बुनेंगे एक फंदा सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा दो चार छे ये आट फंदे हमें इस तरह से बुनने हैं एक उल्टा एक सीधा एक इस आठ फंदे हमने बुन लिये हैं अभी हमें बाकी के 20 फंदे जो हैं वो सीधे बुनने हैं से फर्स्ट रो से ही इसका डेजाइन जो है बनना शुरू हो जाता है इदेखें, एक, दो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठरा, उन्नी, भीस, आठ, फंदे हमने उल्टे सीधे भुने, और बीस फंदे हमने सीधे सीधे भुने हैं, अब यहां पर देखें, एक, दो, तीन, चार, यह आठ फंदे हमारे पास बज़े हैं, यह वाला जो फंदा है, इसे हमें यूँ स्किप करना है, बुलन को इस तरफ करेंगे, इस फंदे को तारेंगे, और बुलन को इस तरफ कर देना है, और यहीं से हमें इस तरह से टरन कर लेना है, यानि के दूसरा रो जो है, वो हमें साथ फंदे छोड़ कर बुनना है, आठमा फंदावी हमें स्किप ही करना है बस उसके इर्द गिर्द हमें बुलोन को घुमाना है यह देखें इस तरह से इसको स्किप कर लेंगे और यहां से शुरू करेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यारण, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सतरा, अटरा, उन्नी, बीस, अब यह देखें आठ फंदों को छोड़कर हमने बीस फंदों को उल्टा बुना है और अभी हमें बुलन को इस तरफ करना है और सीधे फंदे को सीधा और उल्टे फंदे को उल्टा बुन लेना है सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, यह आठ फंदे हैं जो हम सीधे और उल्टे बुन रहे हैं यह लस्ट का फंदा है अभी हमारा दूसरा रो जो है वो पुरा हो गया है अभी हम तीसरा रो बुनेंगे अभी देखें यह आठ फंदे हमें उल्टे सीधे बुनने हैं और पाकी के सारे फंदे यहां तक हमें उल्टे ही बुनने हैं फर्स लूप को अभी हमें निकाल लेना है और सकिंड से शुरू करेंगे एक दो तीन यह साथ फंदे हो गए हैं यह देखें यह आठ हमारे फंदे जो है उल्टे सीधे हो गए हैं बाकी के सारे फंदे हमें उल्टे ही बुनने हैं अब यह देखें यह वाली जो स्टीच है यह हम भुन रहे हैं पहले हमें इन्हें छोड़ दिया था अब हम तीसरे रो में इसको भुन रहे हैं अब यह दो अब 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 इस चोथा रो बुनेंगे इसमें हमें सारी सलाई को सीधा ही बुनना है यहां तक यह वले आठ फंदे उल्टा सीधा बुनने हैं अब अब फर्स्ट रूप को इस तरह निकाल लेंगे सेकिंड से शुरू करेंगे यह सारी सलाई आठ फंदों को छोड़कर सीधी ही बुनेंगे बस इन ही चार सलाईयों को हमें बार बार रपीट करना है और इसको बनाते जाना है बहुत ही सिंपल सा पैटरन है यह देखें यह आठ फंदे एक दो तीन चार इसको हमें सीधा उल्टा बनना है सीधा उल्टा सीधा बन्दा उल्टा सीधा उल्टा ऐसी ही बस हमें बार बार इसको रपीट करते जाना है यह देखें चालीस रो मैंने इसके बना लिये हैं यह वाला हिस्सा जो है वो माथे की तरफ आएगा यह सर के उपर के हिस्से की तरफ जाएगा इस तरह से इसकी लंपाई जो है वो नजरा आएगी अभी मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ फिर आगे आपको दिखाती हूँ क्या करना है यह कंप्लीट हो गया है यहां से लेकर यहां तक 58 रो है अभी हम अगर इंची टेप से इसका मेजर्मेंट करते हैं तो यह देखें यह वाला जो एरिया है वो इस तरह से हम नापेंगे यह देखें यह 18 इंच तक है और उपर का जो एरिया है इसको हम यहां से इस तरह से इंची टेप को रखते हुए नाप लेते हैं यह 9 इंच का है यह लाइने गिनकर भी आप इसका हिसाब लगा सकते हो एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारां बारां तेरां चोदां पंदरां सोलां सतरां अटरां उन्नी बीस इकी बाई तेई चोबिस पचीश चब्वीस ताई अठाई और यह लास्ट की जर्ढ़ आए 29 तो यह सारी लाइने जो है वह 49 है अचर अब हम इसको बंद करेंगे अभी हम उल्टी सुलाइब उंधे हुए इसको बंद करेंगे और बंद करने का तरीका जो है वो कुछ इस तरह से हैं हमें ऐसे एक फंदे को निट कर लेना है बुल लेना है तो पिछले फंदे को निकाल कर आगे के फंदे के बीच में से हम निकाल देंगे तो इस तरह से एक फंदे में से एक फंदा निकालते हुए हमें बंद कर देना है इस तरह से यह चेन बन जाएगी इसके साथ हमें स्टिच करना असान रहेगा तो पूरी स्लाई में यहां तक बंद कर देती हूँ यह देखें ऐसी अभी लास्ट का जब स्टिच मारे पास रह जाएगा तो उसे भी हम एक बार इस तरह से बोल लेंगे और जो बाकी का धागा है जितना हमें स्टिचिंग के लिए चाहिए उतना रखकर हमें इसको कट कर लेना है इसी धागे को हम इस तरह से किंच देंगे अभी यह देखें यह जो धागा हमारे पास पचा है इसके हम यह दो हिसे कर लेंगे एक हिसे के साथ हम यह वले एरिये की स्टिचिंग करेंगे और इसके साथ हम यह वले एरिये की स्टिचिंग करेंगे पहले हम यहां से stitching शुरू करेंगे, इसको मैं नीडल में डाल लेती हूँ, यह देखें ऐसे, अभी हम यह stitching यहां से शुरू करनी है और इस तरफ को लेकर आएंगे, यहां पर देखें हमें यह सीधी साइड है और यह दूसरी हमारी साइड है, यानि के दोनों यह साइड जो ह हम इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन हम stitching जो है यह वाली साइड से शुरू करेंगे, अभी हमें यह देखें, इस तरह से इसको मोल लेना है, और यहां से यह जो एरिया है, पहला स्टिच हमें यहां से उठाना है, ठीक है, यह देखें, अभी यह देखें, यह जो स्टिच है, यह वाले, ऐसे, इस तरह से दोनों साइड से हमें स्टिच को उठाते जाना है, और इसको सिलते जाना है, ऐसे जब आप स्टिचिंग करोगे, तो फिर इसका यहां से पता नहीं चलेगा, कि हमने यहां पर स्टिचिंग की हुई है, यहां से हम उठा रहे हैं, और यह देखें, ऐसे आपको स्टिच करते जाना है, प्छिंग करेंश है, यहां से बड़े हैं, यहां से जाना है, यहां से जाएंग करें हैं, यहां से आपको स्टिच मैंratos, मोगनों किस meantले जाना हैं, और दंदेखें से रार खवासेot जाना हैं, जांना हैं आ subject 007 Ну, अभी आप उपर देखें यह एकदम जो सलाई है वो एकदम साथ में मिल गई है यह देखें ठीक बस इसी तरह हमें इसको सिलते जाना है यहां तक पूरा इसको हम कंप्लेट कर लेते हैं ठीक है यह देखें मैंने इसको पूरा सिल दिया है यहां तक और यहां पर देखें आप बिल्कुल भी पता नहीं चलता कि हमने यहां पर स्टिचिंग की है और यह जो धागा हमने यहां पर बचाया था इसको मैंने नीडल में डाल लिया है और इसी के साथ अब हम यहां की जो है स्टिचिंग करेंगे बस इसको हमें सुई के साथ यह जो स्टिच हैं यह दिखें यह स्टिच इस तरह से उठाते जाना है ऐसे इसको सुई में हम डालते जाएंगे यह दिखें और जितना टाइट आप इसको करना चाहें कर सकते हैं बेलकुल इसको बंद भी कर सकते हैं अगर आप उपर से जो है अपनी पोनी को इसके बीच में से निकालना चाहते हैं तो थोड़ा सा टाइट करके इसको बंद कर दें अभी मैं आगे आपको दिखाती हूँ पूरा इसको करके यह देखें बस इस तरह से हमें जो हाफ स्टिच है यहाँ से यहाँ से मैं इसको ऐसे उठा रही हूँ ऐसे इसको यूँ सुई में आप प्रोल है बस फिर इसको हमें कस देना है बहुत ही असान है इसे बनाना यह देखें यहाँ से हमने शुरू किया था वहीं पर अब हम इस सुई को ले आए हैं और यह पूरे जो स्टिच है वो दागे के अंदर आ चुके हैं अभी हम इसको ऐसे खीचेंगे तो जितना आप टाइट करना चाहें इसको कर सकते हैं थोड़ा सा टाइट करके इसको हम ऐसे यहीं पर इसको पका करके कंप्लेट कर देंगे पौनी बाहा निकली हुई भी इसमें से बहुत खूबसूर्त लगती है लड़कियों के लिए यह बहुत ही खूबसूर्त कैप जो है वो नजर आती है वो देखें वो कुछ इस तरह से नजर आएगी यह इस तरह का होल बन जाएगा और यहां से आप पौनी बाहा निकाल सकते हैं और अगर आप इस तरह का नहीं बनाना चाहते तो इसको पूरा टाइट कर देंगे हम यहां से ऐसे जैसा कि मैं इसको बनाना चाहती हूँ तो मैं इसको पौल को बंद करूँगी तो उसके लिए भी हमें ज्यादा इसको टाइट नहीं करना है यह देखें इस तरह से बस इतना ही काफी है और यहीं पर अब हम इसको पका कर देंगे कि यहां से एक बार हम इस तरह से धागे को पास करेंगे कि देखें यहां पर रिंग बन जाएगा ऐसे यह कंपलेट हो गई है अभी हम अगर इसकी दूसरी साइट देखेंगे यह देखें यह कुछ इस तरह से नज़राएगा अगर हम इसकी दूसरी साइट को देखें वह भी मैं आपको दिखाती हूं कि इस तरह से नज़राएगा दूसरी साइट से यह देखें यह इसकी दूसरी साइट है यह वाला एरिया भी आप इस्तमाल कर सकते हो यह देखें यह सलाई का हिस्सा है और यहां पर अब हमें किसे यूं स्टिच में से हम इस थागे को निकाल देंगे ऐसी और इसकी कटिंग करते हैं दोनों ही तरह से कैप बहुत ही कुपसूरत लगती है जाहे पोनी बाहर निकालने के लिए आप फोल खुला छोड़ ले या फिर इसको पंद कर दें और इसके उपर पंपम लगा ले बहुत ही कुपसूरत यह कैप लगती है और असान बहुत है बना के यहां पर हम एक पंपम लगा सकते हैं जो बहुत खुब प्सूर्ट लगेगा दोनों तरह की कैप यह बहुत अच्छी लगती है यह देखे यह कंपलेट हो गई है छोटों के लिए बड़ों के लिए जैसी चाहें आप बना सकते हैं बच्चों के लिए अगर आप के लिए बहुत ही खुपसूत लगेगी इस तरह से फॉक्स फर वाला पंपं भी आप लगा सकते हैं आई होब मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेट करके पूछ सकते हैं इंशाला अगली व